हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आपका Magnet Brains Competition के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, ये एकमात्र ऐसा यूट्यूब चैनल है जो आपको फ्री एजुकेशन भी देता है और क्वालिटी एजुकेशन भी देता है। तो अगर आप क्वालिटी एजुकेशन में विश्वास करते हैं तो आपको हमारे साथ आ जाना चाहिए। मतलब ये कि हमारे YouTube channel Magnet Brains Competition को सब्सक्राइब करना चाहिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा डिस्कशन जो है codes used in banking sector. मतलब ये कि Banking Sector में क्या-क्या कोड जो है वो यूज किए जाते हैं और उन पर वन शॉट रिवीजन, मतलब ये कि सारे के सारे कोड्स हम आज इसी एक ही Video में पढ़ने वाले हैं। तो एक ही समय में सारे प्रॉब्लम सॉल्व। तो बिल्कुल लगातार Video के अंत तक जो है वो हमारे साथ बने रहिए ताकि आप अलग-अलग जो है वो कोड्स आज पढ़ पाएं और उनसे रूबरू हो पाएं, उनके बेसिक्स पता कर पाएं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों इंट्रोडक्टरी जो है हम बात करेंगे कि basically Indian banking system is one of the sources that gives facilities to economy of the country. मतलब ये कि इंडियन बैंकिंग सिस्टम जो है उन सोर्सेज में से एक है जो देश की अर्थव्यवस्था को सुविधा देते हैं, देश की अर्थव्यवस्था को मदद करते हैं। इंडियन बैंकिंग सिस्टम उनमें से एक है। विद टाइम, मतलब समय के साथ, banking in India has undergone significant transformations. मतलब ये कि समय के साथ में भारत की बैंकिंग में कई परिवर्तन हुए। देश की अर्थव्यवस्था में कई तरह के जो है सोर्सेज होते हैं जो हेल्प करते हैं। बैंकिंग सिस्टम एक बहुत बड़ा सोर्स है, एक साधन है जो बैंकिंग को आगे, जो देश की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ाने में हेल्प करता है बैंकिंग सिस्टम। लेकिन इंडिया के बैंकिंग सिस्टम में समय के साथ साथ बहुत सारे चेंज हुए हैं। And hence there have been several inventions from time to time to support the same. मतलब ये कि जो परिवर्तन हुए हैं, परिव-, समय के साथ जो चेंजेस हुए हैं, अपग्रेडेशन हुए हैं, उनको बनाए रखने के लिए, उनको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए, उन्हें देखते हुए समय-समय पर बहुत सारे इन्वेंशन या नवाचार भी होते रहते हैं। तो उसी के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं, उन्हीं के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे, जो कि एक कोड्स के रूप में। We will learn about some of the codes introduced for the banking sector of the country to accelerate various banking operations. मतलब ये कि बैंकिंग के क्रियाकलापों को गति देने के लिए बहुत सारे कोड्स हैं जो बनाए गए हैं बैंकिंग सिस्टम के, उन पर आज हम बात करेंगे, उनके बारे में आज हम सीखेंगे। तो कोड कौन-कौन से हैं जो हम पढ़ने वाले हैं आज, वो मैं आपको बता देता हूं। हम आज पढ़ेंगे आईएफएससी के बारे में, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड के बारे में। आज हम पढ़ेंगे MICR, magnetic ink character recognition के बारे में। आज हम पढ़ेंगे चेक नंबर के बारे में। आज हम पढ़ेंगे SWIFT, society for world wide interbank financial telecommunication, SWIFT के बारे में। आज हम पढ़ेंगे CIF number, customer information number. आज हम पढ़ेंगे एमएमआईडी, मोबाइल मनी आइडेंटिफायर। आज हम पढ़ेंगे PAN number, permanent account number. आज हम पढ़ेंगे BSR code, basic statistical return. आज हम डिस्कशन करेंगे आईएसआईएन, मतलब इंटरनेशनल सिक्योरिटी आइडेंटिफिकेशन नंबर, है ना, international securities identification number ISIN.
एलईआई मतलब लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, और आज हम बात करेंगे टेन पर, मतलब कि tax deduction and collection account number. हम डिस्कशन करेंगे आधार नंबर पर, हम डिस्कशन करेंगे यूएएन यूनिवर्सल अकाउंट नंबर पर, हम डिस्कशन करेंगे पीआरएएन मतलब परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर पर। ये सारे कोड्स हैं जो कहीं ना कहीं बैंकिंग ट्रांजैक्शंस में, बैंकिंग सिस्टम में समय समय पर यूज होते रहते हैं। इनका सबका अलग अलग उपयोग है, तो उन्हें जानने के लिए चलिए आज मेरे साथ इस पूरे वीडियो में अंत तक बने रहिए। दोस्तों आपको बता दूं, अगर डिजिट्स की बात की जाए, एक साथ आपको अगर डिजिट्स जो है वो याद करने हो तो ये बहुत ही बढ़िया तरीका है जो मैंने टेबुलर फॉर्म में अरेंज किया हुआ है। इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड मतलब आईएफएससी में 11 अल्फा न्यूमेरिक कोड होते हैं। इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर मतलब आईएसआईएन में 12 अल्फा न्यूमेरिक कोड होते हैं, है ना, या 12 अल्फा न्यूमेरिक डिजिट्स होते हैं। उसके बाद फिर बात करें तो परमानेंट अकाउंट नंबर में जो है वो 10 होते हैं। आपसे पूछा जाए कितने डिजिट होते हैं, कितने कोड्स होते हैं, कैरेक्टर्स ऑफ द कोड, तो आप बता दोगे कि 10। फिर लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर में कितने डिजिट्स होते हैं, तो 20 डिजिट होते हैं, है ना। फिर इसके बाद tax deduction and collection account number में कितने होते हैं, तो भैया 10 होते हैं। ये आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लें, अपने पास रखें, है ना, इसे पढ़ें। उसके बाद फिर बात करें तो स्विफ्ट में कितने होते हैं, तो 8 टू 11, मतलब कुछ बैंकों में 8, कुछ में 10 और कुछ में 11 भी होते हैं। आधार नंबर 12 डिजिट का होता है, आपको पता है। फिर इसके बाद बात करें तो यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जो है 12 डिजिट का होता है। फिर परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर ये भी 12 डिजिट का होता है। मोबाइल मनी आइडेंटिफायर ये 7 डिजिट का होता है। Magnetic ink character recognition 9 digit का होता है। बेसिक स्टैटिस्टिकल रिटर्न ये 7 डिजिट का होता है। Cheque number 6 digit, customer information number 11 digit. मतलब कहने का ये है कि ये जो 14 तरह के कोड्स हमने बात की है, जिनमें सारे मैंने डिजिट्स आपको बताए कि कितने डिजिट के ये कोड होते हैं, क्योंकि दो क्वेश्चन तो सबसे पहले होते हैं। पहली बात तो इनका एब्रीविएशन फुल फॉर्म पूछा जाता है, शॉर्ट फॉर्म देकर क्वेश्चन में कि भैया इसका एमआईसीआर का फुल फॉर्म क्या है, सीआईएफएसएफ का फुल, सीआईएफ का फुल फॉर्म क्या है, स्विफ्ट का फुल फॉर्म क्या है, तो ये फुल फॉर्म पूछे जाते हैं। फिर पूछा जाता है कि भैया स्विफ्ट कोड कितने डिजिट का होता है, बीएसआर कोड कितने डिजिट का होता है, सीआईएफ के कोड कितने डिजिट का होता है, पैन नंबर कितने डिजिट का होता है, टेन जो है नंबर कितने डिजिट का होता है, तो ये सब आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद फिर बात करें तो सबसे पहले हमारा डिस्कशन आज आईएफएससी पर हो रहा है, मतलब कि इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड पर हो रहा है। इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड या आईएफएससी जो है, बेसिकली आपको बता दें, IFSC can be defined as an 11 character alpha numeric code. IFSC जो है वो कितने डिजिट का कोड है, तो आप ध्यान रखेंगे 11 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड है। Developed for carrying out fund transactions between the banks, मतलब ये कि ये इसलिए डेवलप किया गया ताकि बैंकों के बीच फंड ट्रांजैक्शन किया जा सके। तो आपसे पूछा जाएगा कि आईएफएससी क्या होता है, तो आप बोलेंगे कि 11 डिजिट का वो कोड होता है, अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, जहां पर अल्फाबेट्स भी होते हैं, नंबर्स भी होते हैं। अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है 11 डिजिट का, जो कि बैंकों के बीच में ट्रांजैक्शंस करने के लिए बनाया गया है। दो बैंकों के बीच में लेन देन करने के लिए आईएफएससी कोड होता है।
आईएफएससी कोड जो है is considered to the base of banking as it is an essential part of money management in India. मतलब ये कि इसे बेस ऑफ बैंकिंग भी बोला जाता है, ये भारतीय बैंकिंग का आधार भी कहा जाता है, क्योंकि बेसिकली भारत में मनी मैनेजमेंट के लिए आईएफएससी जो है वो एक बहुत बड़ा आधार है, बहुत बड़ा हिस्सा है, ये आपको याद रखना होगा। IFSC works in a manner that it identifies the payers and payees bank branch. मतलब कुल मिला के आईएफएससी की मदद से पेयर्स और पेईज की बैंक ब्रांच जो है वो आइडेंटिफाई की जा सकती है and ensure that the funds are directed to the correct bank account. मतलब यहां पर भुगतानकर्ता और प्राप्तकर्ता की बैंक ब्रांच को आइडेंटिफाई किया जा सकता है आईएफएससी की मदद से। और दूसरी बात यह भी तय किया जा सकता है कि सही अकाउंट में पैसा जा रहा है कि नहीं जा रहा है। मतलब कुल मिला के ये एक व्यक्ति के बैंक का एड्रेस होता है। क्या? IFSC, Indian financial system code, किसी व्यक्ति के बैंक का जो है वो एड्रेस होता है, ये आप याद रखेंगे। अच्छा, उसके बाद फिर बात करें तो नेक्स्ट जो हमारी स्लाइड है भाई साहब, because of IFSC RBI can track the transactions made between the banks. मतलब ये कि आईएफएससी की मदद से rbi जो है बैंकों के बीच में ट्रांजैक्शंस को भी ट्रेस कर सकता है, ट्रैक कर सकता है, है ना, between the banks, making the fund transfer process secure and error free. मतलब ये कि बैंकों के बीच में कैसा लेन देन हुआ है वो rbi ट्रैक कर सकता है और उसे सिक्योर भी बना सकता है, सुरक्षित भी बना सकता है, भरोसेमंद भी बनाता है rbi से, है ना। मतलब ये कि rbi को अगर पता करना है कि बैंकों के बीच में, अकाउंट्स के बीच में क्या ट्रांजैक्शन हुए, तो आईएफएससी की मदद से ट्रेस कर सकता है कि भैया इतना पैसा यहां से यहां गया, उतना पैसा वहां से वहां आया। तो ये आईएफएससी एक ऐसा नंबर है जिससे ये सारी ट्रेसिंग हो सकती है। इससे कि फ्रॉड्स की संभावनाएं भी कम होती हैं और क्रेडिबिलिटी बढ़ती है, भरोसा जो है वो बढ़ता है, रिलायबिलिटी बढ़ती है। IFSC is printed on the front page of the passbook. IFSC अगर किसी को पता करना है तो पासबुक पर मिल जाता है। और दूसरी बात करें तो as well as cheque leaf, मतलब चेक के ऊपर भी, चेक के ऊपर साइड बड़ी अक्षरों में लिखा रहता है आईएफएससी कोड। और पासबुक पर भी जो है आईएफएससी कोड सबसे पहले मिल जाता है। अभी मैं दिखाऊंगा आपको फोटो में। फिलहाल आप देखें कि आईएफएससी का फॉर्मेट कैसे होता है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको समझाया हुआ आईएफएससी में कितने डिजिट होते हैं, तो आपने बताया कि भैया 11 नंबर एंड अल्फाबेट्स होते हैं, 11 डिजिट होते हैं। ये कुछ इस तरह से डिवाइड होते हैं। शुरू के जो चार डिजिट होते हैं ये बैंक का नाम होते हैं। जैसे यहां पर अगर लिखा है सीएनआरबी, इसका मतलब कैनरा बैंक। क्या है? सीएनआरबी, कैनरा बैंक। तो मतलब शुरू के चार डिजिट जो है, initial four digit represents bank name, fifth digit will always be zero for future purpose. भविष्य की संभावना को देखते हुए भविष्य में उपयोग के लिए जो है पांचवा डिजिट जो है वो जीरो बना के रखा गया, कभी कोई जरूरत पड़ी तो इसे खाली रखा गया जीरो। उसके बाद फिर बैंक ब्रांच जो है, आखिरी के जो छह डिजिट है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, ये आखिरी के जो छह होते हैं ये बेसिकली बैंक ब्रांच को डिनोट करते हैं। तो आप याद रखोगे बैंक जीरो ब्रांच, शुरू के चार बैंक को दर्शाते हैं, पांचवा जीरो और आखिरी की जो छह है वो ब्रांच, तो बैंक जीरो ब्रांच। क्लियर है, आप याद रखें। फिर आगे बात करते हैं भैया, देखो मैंने बताया था आईएफएससी चेक के ऊपर देख सकते हैं, तो ये रहा आपका आईएफएससी, ये आप ध्यान रखें IFSC code, Indian financial system code, ये 11 डिजिट का कोड है, यहां पर आपको मिल जाता है। और ये ये बताता है कि भैया ये जो चेक है ये इस पते वाले बैंक का चेक है। यहाँ पर जो लिखा रहता है ना भागलपुर कलेक्ट्रेट, ये ये पता लिखा हुआ है बैंक का, तो ये जो बैंक का पता लिखा है ये तो हो गया फिजिकल एड्रेस, <coughs> लेकिन कंप्यूटर पर ऑनलाइन सिस्टम जो है, सर्वर है, वो बैंक को कैसे पहचानता है? इस पते से नहीं, वो आईएफएससी से पहचानता है। ये आईएफएससी मतलब बेसिकली बैंक का डिजिटल एड्रेस होता है। ओके, पासबुक अगर आपके पास है तो पासबुक में ये देखिए, ये रहा आईएफएससी कोड, इस तरह से ये ये आपको आईएफएससी कोड यहां पर मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। दोस्तों अगला जो हमारा कोड है वो है एमआईसीआर कोड। एमआईसीआर कोड जो है magnetic ink character recognition. Magnetic ink character recognition MICR is a 9 figure code used to recognize the location of bank branch participating in ECS. मतलब ये कि इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम में कौन सी ब्रांच पार्टिसिपेट कर रही है, ब्रांच को लोकेट करने के लिए एमआईसीआर कोड का यूज होता है। एमआईसीआर कितने डिजिट का कोड है? 9 डिजिट का। फुल फॉर्म क्या है? Magnetic ink character recognition. MICR एक नॉन की कोड है जिसका उपयोग ईसीएस मतलब इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस में भाग लेने वाली बैंक शाखा के स्थान को पहचानने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो भैया सीधी सीधी बात है कि कौन सी ब्रांच है उसको पहचानने के लिए एमआईसीआर कोड का यूज होता है। ये एक 9 डिजिट का कोड है, आपको याद रखना है। क्लियर है? अच्छा, एक और बात, MICR refers to magnetic ink character recognition, a technology used for printing MICR codes on a cheque. मतलब ये एक तकनीक है, एक टेक्नोलॉजी है एमआईसीआर कोड को प्रिंट करने के लिए। क्लियर है? तो ध्यान रखिए कोड प्रिंट करने की एक टेक्नोलॉजी है, है ना, जो कि चेक पर अवेलेबल होती है, चेक पर जो है ये मिलता है लिखा हुआ। The code is aids in a fund transfer by accelerating the cheque clearing process. मतलब ये जो एमआईसीआर कोड है ये चेक के क्लियरेंस में बड़ा हेल्प मिलता है। चेक की ऑथेंटिसिटी भाई आप चेक कर सकते हो, चेक का एड्रेस जो है प्रॉपर कहाँ का है जो है वो चेक का एड्रेस भी ये बताता है। एमआई जो आईएफएससी क्या बताता है? बैंक का एड्रेस बताता है। और एमआईसीआर क्या बताता है? ये चेक का एड्रेस बताता है, चेक कहां का है। एक आम आदमी अपनी आंखों से देखेगा तो वो गलती कर सकता है, लेकिन एमआईसीआर कोड अगर मशीन पढ़ेगी तो वो तुरंत जो है बिना गलती किए बता सकती है। तो कहने का मतलब क्लियरेंस में जो टाइम है वो कम लगता है और जो है ये प्रोसेस और एफिशिएंट बन जाती है। तो the code aids in fund transfer by accelerating the cheque clearance process. मतलब ये कि ये स्पीड बढ़ा देती है, एक्सेलरेट कर देती है। किस प्रोसेस को? चेक क्लियरेंस की जो प्रोसेस है उसको बढ़ा देती है टाइम को।
MICR was introduced to abolish the manual processing of check that further prevent human made errors and fasten the check clearing process. जो मैंने आपको बोल के बताया, यहाँ पर लिखा हुआ है कि MICR बनाया ही इसलिए गया था कि मानवीय इंसानिया जो गलतियाँ हैं इंसान की, वो गलतियों को कम किया जा सके, या ये कह लें कि एरर फ्री जो है ट्रांजैक्शंस किए जा सके, है ना। और इसलिए जो है और स्पीड जो है वो चेक को चेक करने की, है ना, वो या वेरीफाई करने की जो चेक को वो प्रोसेस है, वो स्पीड है जो वो बढ़ाई जा सके। तो MICR इसलिए बनाया गया था। ये MICR रीडर है, है ना। चेक के नीचे साइड में MICR कोड होता है और उसको रीड करता है ये रीडर, जिससे कि तुरंत एग्जैक्ट पता लग जाता है कि भैया ये वाली ब्रांच है। ऐसा MICR का उल्लेख आमतौर पर चेक की लीफ पर और बैंक की सेविंग अकाउंट की पासबुक पर भी होता है, है ना। पासबुक पर भी रहता है और चेकबुक पर भी रहता है या चेक पे रहता है। MICR के फॉर्मेट की बात की जाए तो जैसे मैंने कहा कि ये कितने डिजिट का कोड है, तो it is a nine digit code. ये नाइन डिजिट कोड होता है भाई साहब। और ये जो नाइन डिजिट कोड होता है इसमें पहले तीन डिजिट जो है ये सब न्यूमेरिक कोड होते हैं, नौ, नौ के नौ। इसमें पहले तीन सिटी को दर्शाते, उसके बाद के तीन बैंक को दर्शाते और फिर ये ब्रांच को दर्शाते। मतलब आप समझो बात को कि कितने सिटी, किस सिटी का है बेसिकली चेक। तो उन्होंने कहा कि भारत की 812वें नंबर का जो कोड है सिटी का, वो सिटी है। अब 812 नंबर वाली जो सिटी है उसमें बैंक कौन सा, तो भैया उसका पंद्रहवां बैंक, और उस पंद्रहवें बैंक की कौन सी ब्रांच, तो भैया उसकी तीसरी ब्रांच। तो सिटी, बैंक और ब्रांच। <clears throat> तो आप याद रखेंगे MICR कोड जो है वो नौ डिजिट का कोड है, तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, सिटी, बैंक और ब्रांच। ओके, ये जो IFSC है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, ये मैंने आपको अभी पढ़ाया, ये यहां पर रहता है लोकेशन, और ठीक नीचे यहां पर बात की जाए तो ये आपका MICR कोड है, मैग्नेटिक इन कैरेक्टर रिकॉग्निशन। देखिए 812 जो है ये क्या हो गया आपका, सिटी हो गई, ये 015 ये क्या हो गया बैंक, और 003 क्या हो गई ये ब्रांच। तो ये हो गया सिटी, बैंक और ब्रांच। कौन सी सिटी, कौन सा बैंक और कौन सी ब्रांच, ये सब जो है यहां पर दर्शाया जाता है, आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए उसके बाद फिर आगे बात करते हैं अगला। अगर आप पासबुक पर देखें कि भैया कहां मिलती है MICR, तो जहां IFSC मिलता है ठीक नीचे MICR भी मिलता है। ध्यान रखेंगे IFSC मतलब बैंक का एड्रेस और यहां पर या बैंक ब्रांच का एड्रेस, और MICR का मतलब है ये एक तरह की कोडिंग है और ये चेक पर मिलती है और ये चेक का एड्रेस बताती है कि चेक जो है किस ब्रांच का है। तो इस तरह से ये भी बैंक का पता ही है, तो डबल वेरीफाई हो जाता है। IFSC में जहां 11 डिजिट का कोड है तो वहां पर वेरीफाई होता है बैंक और उसकी कौन सी ब्रांच। ओवरऑल नेशनल लेवल का ये एड्रेस है, है ना, बैंक और ब्रांच।
ये पता लग जाता है, ठीक है, कि कौन सा बैंक और उसकी ब्रांच है, लेकिन कहां है ये नहीं पता चलता ना। तो ब्रांच लोकेशन कैसे पता चलती है? एमआईसीआर से, क्योंकि इसमें क्या है, सिटी, बैंक और ब्रांच, तो ये डबल वेरीफाई हो जाते हैं भाई साहब, इससे कंफ्यूजन नहीं होता। ओके, अब बात करते हैं तीसरा जो हमारे पास है वो ये cheque number. A cheque number is a digit number used to identify a cheque. मतलब ये कि ये छह डिजिट का नंबर होता है, है ना, चेक, और ये चेक को पहचानने के काम आता है कि भैया यही है वो चेक। मतलब चेक की पहचान चेक नंबर से होती है। मतलब जैसे हमारा नाम सोनू, गोलू, है ना, छोटू, बड़कू, ये सब नाम होते हैं, लेकिन इसी से हमें पहचाना जाता है। लेकिन चेक को ये नामों से नहीं पहचाना जाता। चेक का नाम जो है ये बिट्टू नहीं हो सकता। चेक का नाम क्या होता है, one two three four five six, मतलब उसके नंबर्स होते हैं। तो बेसिकली सिक्स डिजिट ये नंबर्स होते हैं और वही चेक की आइडेंटिटी होते हैं। अच्छा, ये जो है कहां प्रिंटेड होता है ये चेक नंबर? तो printed between the inverted commas at the bottom of the cheque leaf. मतलब ये चेक के नीचे साइड में जो है इन्वर्टेड कॉमा में चेक नंबर होता है। ध्यान रखेंगे, अगर कभी कंफ्यूजन हो कि चेक नंबर कौन सा है तो ऐसा ना हो एमआईसीआर डाल के आ गए बैंक में, चेक नंबर पूछा आप एमआईसीआर डाल के आ गए, नहीं, आपको ध्यान रखना जो इन्वर्टेड कॉमा में नंबर होता है वो चेक नंबर होता है, सिक्स डिजिट नंबर होता है जो चेक में जो है लिखा रहता है। और ये आपको चेक का स्टेटस पता करने में भी काम आता है। आप बैंक में चेक नंबर फोन पे बता सकते हो, भैया ये वाला चेक नंबर मैंने पेमेंट चेक जो है वो नंबर का चेक मैंने पेमेंट के लिए दिया था, बताइए इसका स्टेटस क्या है। तो चेक नंबर के आधार पर आप ऑनलाइन भी ट्रेस कर सकते हो कि पेमेंट कब तक हो पाएगा, अभी किस प्रोसेस में है चेक, है ना, और आप बैंक में कॉल करके भी पूछ सकते हो। तो चेक का आता पता लगाने के लिए कि अभी करंट स्टेटस क्या है, कौन से वाले चेक की बात हो रही है, आपने दस चेक पेमेंट के लिए दिए तो किस वाले चेक की बात हो रही है, कैसे पता चलेगा? चेक नंबर से पता चलेगा। One is required to fill certain check details while depositing a received check into his or her account. मतलब ये कि प्राप्त चेक को अपने खाते में जमा करते समय कुछ चेक विवरण भरने की आवश्यकता होती है, और वो चेक विवरण क्या है? चेक नंबर ही है। जब आपको अपने खाते में चेक डिपॉजिट करना है, चेक के थ्रू पैसा आप डिपॉजिट कर रहे हो अपने अकाउंट में, तो वहां पर आपको डिपॉजिट स्लिप जब मिलती है ना कि भैया नगद जमा कर रहे हो कि चेक, तो आप वहां पर चेक पे जो है टिक मारोगे और साथ में आपसे पूछेंगे कि भैया कौन सा चेक जमा हो रहा है, तो क्या लिखोगे? ऐसे लिखोगे वो मेरा पचास हजार वाला चेक? नहीं, ऐसे नहीं बोलोगे। आप क्या बोलोगे भैया कि two three one zero five nine number का ये चेक है, ये मैंने पेमेंट के लिए दिया है, कृपया ऐसे कैश करें, है ना। ओके, फिर आगे बात करते हैं भैया। These details include the date, Account number, check amount. ये किन डिटेल्स की बात कर रहे हैं कि जब आपको पैसा चेक डिपॉजिट करना होता है तो क्या क्या डिटेल्स भरनी होती है, तो आपको डेट भरनी होती है ना डिपॉजिट फॉर्म में। उसके बाद फिर अकाउंट नंबर भरना होता है डिपॉजिट। अभी मैं आपको एक डिपॉजिट फॉर्म भी बताऊंगा। अकाउंट नंबर भरना होता है, चेक अमाउंट आपको भरना होता है, चेक नंबर आपको भरना होता है। ये सब इंफॉर्मेशन जब आप देते हो और उसके साथ फिर डिपॉजिट स्लिप के साथ उस पर साइन करके नंबर डाल के चेक लगा के और बैंक को दे देते हो कि भैया इसको पेमेंट करवा देना। अब जैसे मैं आपको क्लियर कर दूं, चेक नंबर का अगर फॉर्मेट की बात की जाए तो कुछ ज्यादा कोई फॉर्मेट वाली इसमें बात नहीं है, नॉर्मल नंबर है, छह डिजिट का नंबर होता है, जितने ज्यादा चेक उतना नंबर आगे बढ़ता जाता है, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होती। चेक नंबर एमआईसीआर कोड के ठीक बगल में होता है, ये भी आपको पता है। एमआईसीआर नीचे साइड में होता है चेक में, मैं अभी दिखा देता हूं खैर आपको। तो अगर हम चेक को जो है इस तरह से देखें तो यहां ये इन्वर्टेड कॉमा इस तरह से आपको चेक में दिखेगा। कैसे देखेंगे ये देख लीजिए, चेक को कैसे देख रहे हैं, यहां देख रहे हैं, ये जो है वो इन्वर्टेड कॉमा लगा हुआ है, four three two three seven one ये जो है चेक नंबर है और ये इन्वर्टेड कॉमा लगा है, तो इन्वर्टेड कॉमा से आप पहचान जाओगे कि भैया ये चेक नंबर है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एमआईसीआर के बाजू में होता है, है ना। फिर बात की जाए अगले कोड की तो स्विफ्ट है, society for world wide interbank financial communication, SWIFT जो है। तो आपको बता दूं पहले तो मैं इस कोड का मर्म क्या है, तो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा सबसे पहले स्विफ्ट का फुल फॉर्म आप बता दो कि society for world wide interbank financial telecommunication. ये एक वर्ल्ड वाइड नेटवर्क है जिस पर बैंक अपनी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। जो पैसे का ट्रांजैक्शन वगैरह उन्हें करना है वो इंफॉर्मेशन हर किसी मीडियम पर नहीं भेजी जा सकती, ये बहुत ही कॉन्फिडेंशियल होती है, सीक्रेट होती है, गोपनीय होती है। तो एक ऐसा नेटवर्क जिस पर बैंक अपनी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस की इंफॉर्मेशन भेजता है, वो स्विफ्ट नेटवर्क कहलाता है। Society for world wide interbank financial telecommunication. SWIFT code also known as BIC can be defined as a network that enables financial transaction across the world in a standardized and secure manner. मतलब ये कि दुनिया भर में एक मानक के आधार पर पैसे का ट्रांजैक्शन और वो भी सुरक्षित ट्रांजैक्शन, ये जो है एश्योर करता है कौन? स्विफ्ट। ये आप ध्यान रखेंगे। SWIFT code identifies the country, city and branch of the beneficiary ends up the money at the right destination. मतलब कुल मिला के स्विफ्ट कोड जो है ये वेरीफाई करता है कि कौन से देश की ब्रांच है, कौन सी सिटी की ब्रांच है, क्लियर है, और कौन सी कहां किस इलाके की ब्रांच है, कौन सी ब्रांच है, ये सब आइडेंटिफाई हो जाता है चेक के जरिए, सॉरी चेक बोल रहा हूं, स्विफ्ट के जरिए। ये कोड अगर है तो पता चल जाता है किस देश में, किस सिटी में और किस जगह पर कौन सी ब्रांच है जहां पर पैसा ट्रांसफर हो रहा है। तो इससे जो है काफी एरर्स को कम किया जा सकता है और एरर फ्री जो है बैंकिंग ट्रांजैक्शन कराए जा सकते हैं। SWIFT code can be seen on the front page of the passbook अगर उसमें इंटरनेशनल बैंकिंग की सुविधा इनेबल्ड है।
नॉर्मल पासबुक्स में आपको स्विफ्ट कोड नहीं दिखेगा, लेकिन अगर आपके बैंक अकाउंट में इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की फैसिलिटी है तो वहां पर फिर आपको स्विफ्ट कोड देखने को मिल सकता है। हालांकि कोड बेसिकली एक फॉर्मेट है जो मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, और अगर आप गौर से देखें तो ये एट टू इलेवन डिजिट का फॉर्मेट होता है। जहां पर जैसे शुरू के चार डिजिट अगर बात की जाए तो चार डिजिट जो होते हैं वो क्या होते हैं, तो चार डिजिट जो है बेसिकली ये बैंक का कोड होते हैं। जैसे SBIN ये बैंक का कोड हो गया। उसके बाद फिर बात करें तो ये जो दो डिजिट होते हैं, ये दो डिजिट बेसिकली कंट्री का कोड होते हैं, है ना। आपसे पूछा जाएगा कि भैया फर्स्ट से लेके फर्स्ट से लेके और फोर्थ तक जो है ये क्या दर्शाते हैं स्विफ्ट में, तो बैंक कौन सा है, किस बैंक का ये स्विफ्ट कोड है वो दर्शाते हैं। उसके बाद फिर फिफ्थ टू सिक्स्थ जो है ये क्या दर्शाते हैं, तो फिफ्थ से लेके सिक्स्थ तक ये जो है कंट्री का कोड दर्शाते हैं। क्लियर है? अच्छा, फिर इसके बाद सेवेंथ टू एट्थ जो है ये बेसिकली आपको बताते हैं लोकेशन, मतलब सिटी, कौन सी सिटी में है ये। और दूसरी बात ये कि लास्ट के जो ये डिजिट होते हैं थ्री, लास्ट थ्री डिजिट है ना, मतलब ये कि नौवा दसवां ग्यारहवा, तो लास्ट थ्री डिजिट जो है बेसिकली ब्रांच बताते हैं। तो आपको ये याद रखना है कि स्विफ्ट कोड जो है कुछ केसेस में आठ डिजिट का भी होता है और ये इलेवन डिजिट तक हो सकता है। तो ये जो इलेवन डिजिट का कोड है उसका फॉर्मेट मैंने आपको बताया कि शुरू के जो चार डिजिट हैं वो बताते हैं कि किस बैंक का स्विफ्ट कोड है। उसके बाद उसके दो डिजिट जो नेक्स्ट हैं, शुरू के चार हो गए, फिर पांचवा छठवां डिजिट ये कंट्री का कोड बताते हैं। फिर इसके बाद सातवां और आठवां कोड जो है ये आपको लोकेशन बताते हैं, सिटी बताते हैं कौन सी सिटी में ये बैंक है। और लास्ट के जो तीन डिजिट हैं ये आपको बैंक ब्रांच का कोड बताते हैं। तो ये बेसिकली स्विफ्ट जो है कोड का फॉर्मेट होता है और ये वो स्विफ्ट कोड है जो हेल्प करता है इंटरनेशनल लेवल पर ट्रांजैक्शंस जब करते हैं, कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो इसे सीक्रेटली और कॉन्फिडेंशियलिटी के साथ जो है उसे ट्रांसफर करने में हेल्प करता है, सिक्योरिटी को बढ़ाता है, क्लियर है, और जो है ट्रांजैक्शंस को एकदम परफेक्ट जो है वो बनाता है। यहां पर आप ये कह सकते हैं फाइनली कि स्विफ्ट कोड वो कोड है जो कि एक वर्ल्ड वाइड नेटवर्क की तरह है और ये पूरी दुनिया में बैंक इसके जरिए आपस में सीक्रेट और कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं। ओके दोस्तों, अगला जो हमारा डिस्कशन है वो है CIF number. CIF number मतलब कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर। ये आप बहुत अच्छे से फुल फॉर्म याद कर लीजिए, कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर, है ना। अच्छा, फिर उसके क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं और इसे कस्टमर आइडेंटिटी नंबर पर टिक करके आ जाते हैं एग्जाम में, तो ध्यान रखिएगा ये है कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर।
ये आपको याद रखना है, कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर है ये। अच्छा, a CIF number is a virtual file, ये एक वर्चुअल फाइल है, है ना, virtual file of an account holder. ये अकाउंट होल्डर की एक वर्चुअल फाइल होती है क्या, सीआईएस, सीआईएफ। अच्छा, issued by the bank at the time of account opening, मतलब ये कि जब आप खाता खुलवाने जाते हो बैंक में तो आपके नाम की एक फाइल खुलती है और वो फाइल किस नाम से खुलती है, आपके सीआईएफ नंबर के नाम से खुलती है। तो basically it is a virtual file opening by the bank on the name of the customer at the time of opening of account. खाता खोलते समय बैंक कस्टमर के नाम से एक फाइल खोलता है और उस फाइल को वो सीआईएफ नंबर देता है। क्लियर है? और उसमें सारा डेटा जो है सीआई नंबर पर उस फाइल में जो है वो फीड होता है। CIF number contains all banking details of an account holder. मतलब ये कि खाता धारक जो है सीआईएफ नंबर जो है वो contains all the banking details of an account holder, मतलब कि खाता धारक की सभी तरह की जो है बेसिकली इसमें क्या होती है, डिटेल्स होती है, बैंकिंग डिटेल्स होती है, आप ध्यान रखेंगे। Like the details related to loans, उसने कितने लोन लिए हैं, डीमैट अकाउंट उसके पास है कि नहीं है, केवाईसी उसका क्या है, पूरा केवाईसी बोले तो नो योर कस्टमर, कस्टमर की सारी इंफॉर्मेशन। तो कुल मिला के ये सब इंफॉर्मेशन, उसके लोन, उसके डीमैट अकाउंट, उसके क्रेडिट कार्ड्स, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है बेसिकली किस पर होती है, सीआईएफ नंबर पर होती है, आप याद रखेंगे, है ना। हिंदी में अगर शुद्ध ये जो लिखा हुआ है, सीआईएफ नंबर खाता खोलने के समय द्वारा बैंक, बैंक द्वारा जारी खाता धारक की एक वर्चुअल फाइल होती है। सीआईएफ नंबर पर खाता धारक की सभी बैंकिंग विवरण जैसे ऋण, डीमैट खातों से संबंधित विवरण और केवाईसी से संबंधित विवरण शामिल होता है। <coughs> Bank have the sole right to access the CIF, मतलब ये कि बैंक के पास सोलली जो है एक राइट होता है, बैंक के पास, बैंक के पास, bank have the sole right to access CIF number, मतलब ये कि सीआईएफ नंबर को कोई एक्सेस कर सकता है और हमारी सारी बैंकिंग डिटेल्स देख सकता है। तो ये जो हक है या ये जो अधिकार है वो सिर्फ और सिर्फ किसको है, तो वो बैंक को है, एक बैंकर को है। Number of account holder and retrieve his और हर डिटेल रिक्वायर्ड, मतलब ये कि बैंक को पूरा हक है कि उसके सीआईएफ नंबर को वो एक्सेस कर सकते हैं और वो डिटेल भी निकाल सकते हैं जो बैंक के लिए जरूरी है। An account holder can have a number of bank accounts under the unique CIF number. मतलब जो अकाउंट होल्डर है उसके पास कई सारे बैंक अकाउंट हो सकते हैं एक ही सीआईएफ नंबर के अंतर्गत। मतलब किसी को अगर ये जारी किया गया एक सीआईएफ नंबर तो उस एक नंबर पर कई सारे सेविंग अकाउंट हो सकते हैं। क्लियर है, बात समझ रहे हैं आप? अकाउंट नंबर अलग-अलग होंगे लेकिन ये हमारे सभी अकाउंट नंबर एक ही सीआईएफ पर जो है वो लिंक्ड होते हैं। मतलब ये कि अगर बैंक हम, हमें जो है वो सीआईएफ नंबर के नाम से जानता है। अब आप बोलोगे सर इसका फायदा क्या है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कई बार ऐसे होता है कि किसी का नाम है विवेक अवस्थी। अब विवेक अवस्थी नाम के करीब 70-80 लोग हो सकते हैं एक ही बैंक में, और कई बार हो सकता है कि 200 लोग हों।
अब कौन से वाले विवेक अवस्थी ये कैसे पता चलेगा? कई बार कुछ लोगों के जो है आ, शहर सेम होते हैं, कुछ लोगों की माताओं का नाम सेम होता है, कुछ लोगों के फादर्स का नाम सेम होता है। कई बार तो इंसिडेंट इतना तगड़ा होता है कि डेट ऑफ बर्थ सेम हो जाती है, तो वहाँ पर फिर कैसे डिफरेंशिएट किया जाए? तो इसलिए भैया एक व्यक्ति को एक सीआईएफ अलॉट किया जाता है उसके अकाउंट को, और उसके अलावा वो सीआईएफ नंबर और किसी का नहीं होता। तो ये यूनिक कोड होता है जो कि बैंक अकाउंट को अलॉट होता है, हमारे बैंक अकाउंट की जो डिटेल वाली फाइल है उसको अलॉट होता है। ये हमारी सारी इंफॉर्मेशन सीआईएफ नंबर पे होती है। CIF number maintains the transparency between the bank and its customer, thus further avoids any sort of fraudulent activities. मतलब ये कि कुल मिला के ये जो सीआईएफ नंबर है, इस नंबर पर जो है बैंक सारी इंफॉर्मेशन रखता है हमारी, और बैंक और कस्टमर के बीच में ट्रांसपेरेंसी और पारदर्शिता का जो है वो मैनेजमेंट बना होता है, पारदर्शिता का माहौल बना होता है, प्रबंधन होता है पारदर्शिता का, कि भैया ना तो बैंक से हमारा कुछ छुपा है ना हमसे बैंक का कुछ छुपा है। और यहाँ पर बेसिकली इसके तरह से काफी कई काफी तरह के जो फ्रॉड्स हैं, धोखाधड़ी हैं, उन्हें रोका जा सकता है। फिर बात करें तो CIF was initiative to या initiated to abolish manual tracking of account holders. देखिए सिंपल सी बात है जो मैं थोड़ी देर पहले बता रहा था कि अगर एक ही नाम से सत्तर व्यक्ति हैं विवेक अवस्थी, तो कौन सा वाला विवेक अवस्थी, और जब मामला पैसे देने का हो या पैसे के लेन देन का हो तो सही व्यक्ति को चुनना बहुत जरूरी होता है। तो भैया कौन सा व्यक्ति सही हो सकता है, तो फिर आप ध्यान रखोगे कि यहाँ पर व्यक्ति भले ही एक नाम के बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन सीआईएफ नंबर का, उस सीआईएफ नंबर का व्यक्ति एक ही हो सकता है और कोई नहीं हो सकता। तो इसलिए यहाँ पर बेसिकली मैनुअल जो है अकाउंट ट्रैकिंग अब खत्म हो गई है। अब सीआईएफ नंबर के जरिए जो है किसी भी अकाउंट होल्डर की ट्रैकिंग हो जाती है और आसानी से उसकी जानकारी जुटाई जा सकती है, जिससे कि बैंकिंग जो प्रोसेस है वो थोड़ी सी इजी हो गई। A CIF number is usually printed on the front page of the passbook along with the account details of an account holder. मतलब ये कि सीआईएफ नंबर जब आप कभी ढूंढना चाहते हैं तो आपको ये कहां पर मिलेगा, तो सीआईएफ नंबर जो आपको बैंक की पासबुक मिलती है उस पासबुक पर जो है ये आपको अकाउंट नंबर मिल जाएगा, ये आप याद रखेंगे। क्लियर है दोस्तों? सीआईएफ नंबर का अगर फॉर्मेट की बात की जाए तो different banks have different CIF number formats like SBI CIF number formed 11 digit. SBI का जो सीआईएफ नंबर है वो कितने का है, 11 डिजिट का है, और एचडीएफसी का सीआईएफ नंबर जो है 8 डिजिट का है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि बेसिकली ये जो सीआईएफ नंबर है ये अलग-अलग डिजिट का हो सकता है, 11 डिजिट का भी हो सकता है, 8 डिजिट का होता है। It can vary from bank to bank, मतलब अलग-अलग बैंकों के हिसाब से सीआईएफ नंबर जो है वो क्या हो सकते हैं, अलग-अलग हो सकते हैं, ये आप याद रखेंगे। Is that clear? तो ये है कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर।
दोस्तों ये आपके सामने पासबुक का फ्रंट पेज है और आप देख रहे हो सबसे पहले जहां लिखा हुआ है सेविंग बैंक अकाउंट, वहां पर सबसे पहले क्या है, सीआईएफ नंबर जो है बेसिकली यहां पर प्रिंटेड है। और आप देखो ये कितने का है, ये मेरे हिसाब से sbi की पासबुक है। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, इलेवन डिजिट का जो है इसमें बेसिकली फॉर्मेट है, तो आप ध्यान रख सकते हैं, है ना, अच्छे से समझ सकते हैं उसे, है ना। सीआईएफ नंबर आपको कहां मिलेगा, फ्रंट पेज पर पासबुक के, कस्टमर इंफॉर्मेशन नंबर। ओके, फिर बात करें तो भैया एमएमआईडी, एमएमआईडी बोले तो मोबाइल मनी आइडेंटिफायर। क्या होता है मोबाइल मनी आइडेंटिफायर? तो मोबाइल मनी आइडेंटिफायर का मतलब होता है before understanding MI, MMID you must know what IMPS is. मतलब एमएमआईडी जानने से पहले आपको यह जानना चाहिए कि आईएमपीएस क्या है। तो सबसे पहले तो भैया एमएमआईडी का फुल फॉर्म जान लो। क्या है एमएमआईडी का full form? Mobile money identifier, ये आप याद रखेंगे। अब आइए जानते हैं कि भैया आईएमपीएस क्या है। तो आईएमपीएस का फुल फॉर्म क्या है? Immediate payment system. इन्होंने साफ कहा है कि अगर आप एमएमआईडी के बारे में जानना चाहते हो तो पहले किसके बारे में पता होना चाहिए? आईएमपीएस। तो हम आईएमपीएस के बारे में समझते हैं। आईएमपीएस का फुल फॉर्म है immediate payment system, can be defined as the interbank fund transfer system that works in real time. मतलब ये कि ये बेसिकली एक बैंक से दूसरे बैंक के बीच में फंड ट्रांसफर करने का एक व्यवस्था है जो कि रियल टाइम में, वास्तविक समय में होती है। मतलब तुरंत ट्रांजैक्शन हो जाता है, इसके लिए वेट नहीं करना पड़ता है। वो आईएमपीएस कहलाता है, इमीडिएट पेमेंट सिस्टम। तो आईएमपीएस के बारे में अगर मैं कहूं तो with IMPS money gets credited to the receiver's account as soon as payment is made and is available 365 days a year like NEFT and RTGS. मतलब ये कि अगर आईएमपीएस के भुगतान की बात की जाए तो भुगतान करता जैसे ही जो है खाते में, अ, बेसिकली इंस्ट्रक्शन देता है कि पैसा ट्रांसफर करना है, वैसे तुरंत ही जो है आईएमपीएस के भुगतान होते ही प्राप्तकर्ता के खाते में पैसा जमा भी हो जाता है, इंस्टेंट रियल टाइम है। और एनईएफटी और आरटीजीएस की तरह ही साल में 365 दिन अवेलेबल रहता है। तो एनईएफटी कुल मिला के पैसा भेजने की एक प्रोसेस है, एनईएफटी और आरटीजीएस की तरह ही। क्लियर है, जहां पर 365 दिन 24 घंटे ये सुविधा उपलब्ध होती है। बस अंतर इतना है कि आरटीजीएस और एनईएफटी की लिमिट बहुत हाई होती है। आरटीजीएस और एनईएफटी में अपर लिमिट नहीं है, आप 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़ कुछ भी भेज सकते हो। लेकिन आईएमपीएस में क्या होता है, लिमिट होती है। आईएमपीएस में जो है आप 2 लाख रुपए तक भेज सकते हो। और आपको एक और बात मैं बता दूं कि आईएमपीएस में बेसिकली पैसे का जो लेन देन होता है वो दो लाख रुपए तक का होता है और ये मोबाइल के जरिए पैसा अगर भेजना है, है ना, आप ध्यान रखें मोबाइल जो गैजेट होता है सेलफोन, सेलफोन के जरिए अगर पैसा आपको भेजना है तो उसके लिए आईएमपीएस काम आता है, ठीक है। अब IMPS can be initiated by a number of ways after getting registered to the mobile banking facility. जैसे मैं मोबाइल की बात कर रहा था आपसे, मोबाइल फोन की, तो मोबाइल बैंकिंग फैसिलिटी के लिए जब आप रजिस्टर करते हो तो फिर आप आईएमपीएस कर सकते हो और उसके भी कई सारे तरीके होते हैं। वो क्या-क्या तरीके होते हैं? Various ways to perform IMPS. तो सबसे पहले IMPS transfer by IFSC. IFSC code का उपयोग करके आईएमपीएस किया जा सकता है कि भैया ये वाले आईएफएस, आईएफएससी एड्रेस वाला बैंक है, ब्रांच है, और यहां पर जो है, क्योंकि आईएफएससी में क्या होता है, आईएफएससी में जो है बेसिकली बैंक जीरो ब्रांच, मतलब बैंक और उसकी ब्रांच का पता तो होता है। अच्छा, उसके बाद फिर बात करें तो आईएमपीएस जो है वो मोबाइल नंबर के जरिए भी हो जाता है। तो अब आईएमपीएस जो है वो आईएफएससी के जरिए भी हो जाता है और मोबाइल नंबर के जरिए होता है। तो जो मोबाइल नंबर के जरिए होता है और साथ साथ में अगर मोबाइल नंबर ना हो तो एमएमआईडी के जरिए हो जाता है। तो हम जो ये पढ़ रहे हैं एमएमआईडी, तो आप, आप एमएमआईडी का दो तरीके से बोल सकते हो कि एमएमआईडी का फुल फॉर्म है मोबाइल मनी आइडेंटिफायर, और आप बोल सकते हो कि एमएमआईडी है mobile money identifier is a way of transact money through the mobile phone या थ्रू दी आईएमपीएस। आईएमपीएस के जरिए पैसा भेजने के लिए एक तरीका है एमएमआईडी। एमएमआईडी का उपयोग करके भी जो है आईएमपीएस किया जा सकता है। एमएमआईडी एक कोड है, या तो आप आईएफएससी कोड बता के आईएमपीएस ट्रांजैक्शन कर सकते हो। पैसा भेजने का तरीका क्या है? आईएमपीएस। और ये आईएमपीएस किसकी मदद से हो सकता है? एक तो आईएफएससी कोड की मदद से हो सकता है, मोबाइल नंबर की मदद से हो सकता है और एमएमआईडी कोड की मदद से हो सकता है। तो ध्यान रखेंगे, आईएमपीएस करने के लिए जो एक कोड्स बहुत सारे यूज होते हैं उनमें से एक होता है मोबाइल मनी आइडेंटिफायर एमएमआईडी। एमएमआईडी की मदद से आईएमपीएस किया जा सकता है और एसएमएस के जरिए भी आईएमपीएस हो सकता है, ये ध्यान रखेंगे। एटीएम के जरिए भी जो है आईएमपीएस हो सकता है, है ना। So MMID can be defined as the unique code that is used to facilitate immediate fund transfer via IMPS. मतलब ये कि एमएमआईडी जो है एक यूनिक कोड है, एक अद्वितीय कोड है जिसकी मदद से आईएमपीएस ट्रांजैक्शन किया जा सकता है, ये आप याद रखेंगे। बेसिकली एमएमआईडी में कितने डिजिट होते हैं तो आप याद रखेंगे एमएमआईडी या mobile money identifier is a seven digit code. फिर से दोस्तों याद दिला दूं, MMID a unique seven digit code by which we can perform IMPS transactions through mobile phone. IMPS transaction आप जो है परफॉर्म कर सकते हो। आईएमपीएस बोले तो इमीडिएट पेमेंट सिस्टम, है ना। ओके, ये देखिए, अगर आप अकाउंट डिटेल्स में आप जाते हैं ऐप में तो यहाँ पर इस तरह से आपको दिखेगा, ये एमएमआईडी नंबर होता है और ये आपका सेवन डिजिट नंबर होता है, यहाँ पर ये एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो आप याद रखेंगे। ओके, पैन नंबर की बात हो रही है भैया। पैन नंबर बोले तो परमानेंट अकाउंट नंबर, हम लोगों ने बचपन से बहुत सुन के रखा है पैन नंबर के बारे में, है ना। तो PAN is a unique ten figure code, है ना। ये जो परमानेंट अकाउंट नंबर है, परमानेंट अकाउंट नंबर है, ये टेन डिजिट का कोड है, टेन डिजिट कोड है, allotted by the income tax department. PAN is a unique ten figure code allotted by the income tax department. ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का जो है ये बेसिकली अलॉट किया जाता है। अब PAN number act as an electronic system. PAN number जो है एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम की तरह एक्ट करता है, where all the tax related information, all the tax related information of tax payer is stored. मतलब ये कि पैन नंबर आपका वो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जिस पर टैक्स पेयर की सारी इंफॉर्मेशन स्टोर रहती है। अगर किसी सरकार या गवर्नमेंट बॉडी को यह पता करना है कि ये व्यक्ति ने अपनी लाइफ में कब कब कितना कितना टैक्स चुकाया है या टैक्स से रिलेटेड क्या लेन देन ये करता है, तो पैन नंबर पर उसको ये सारी जानकारी उसकी मिल सकती है शुरू से लेके आखिर तक। क्लियर है? तो ये पैन नंबर एक वो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, वो कोड है, है ना, वो टेन फिगर या टेन डिजिट का कोड है जिसमें एक टैक्स पेयर की सारी इंफॉर्मेशन स्टोर की जाती है या स्टोर होती है। ये आप याद रखेंगे। PAN number is essential for major financial transactions like opening a bank account. ये जो है वो बेसिकली जरूरी है कि अगर आपको बैंक अकाउंट ओपन करवाना है तो आपको पैन नंबर लगेगा। सेल और परचेज ऑफ प्रॉपर्टी, अगर आप प्रॉपर्टी को बेच रहे हो खरीद रहे हो तो पैन नंबर लगता है। फिर बात इसके बाद फिर investing in mutual fund, mutual funds वगैरह में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो भी जो है, गैस कनेक्शन आप लेते हो तो भी, इन सब कामों को करते वक्त आपको अपना पैन नंबर बताना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आपके टैक्स पेइंग की स्टेटस क्या है, उसका लेवल क्या है, किस लेवल पर आप टैक्स देते हो, कितना टैक्स देते हो और टैक्स देते हो भी कि नहीं देते हो, ये पैन नंबर से पता लग जाता है। ओके, तो ये काम आता है भैया अगर गैस कनेक्शन लेना हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना हो, बैंक अकाउंट खोलना हो, कोई प्रॉपर्टी परचेस करना हो, तो पैन नंबर वहाँ पर चढ़वाना पड़ता है अपन को। आप दो लाख से ज्यादा का ट्रांजैक्शन करने जाओगे कैश में तो वहाँ पर जो है तुरंत बैंक का ऑफिशियल आपसे बोलेगा सर आपका पैन कार्ड दे दीजिए, उस पर ये चीजें जो है वो लिंक करनी है, स्टोर करनी है, है ना। तो इसलिए पैन नंबर हर बार मांगा जाता है।
Further, PAN number is must while paying income tax and it act as an identity proof of, of a person. मतलब ये कि ये जो पैन नंबर है ये बेसिकली टैक्स भरते समय बहुत जरूरी होता है पैन नंबर, और ये एक तरह से जो है identity proof of a person भी जो है वो एक्ट करता है। मतलब ये कि टैक्स कलेक्शन की दुनिया में अगर सरकार किसी करदाता को पहचानती है तो वो पैन नंबर से ही पहचानती है। ये पैन नंबर ही हमारी आइडेंटिटी है। क्लियर है? टैक्स कलेक्शन के मामले में इनकम टैक्स के लिए वो इसी से पहचानती है हमें। पैन नंबर का प्रारूप या पैन नंबर के फॉर्मेट की बात की जाए तो PAN number is assigned to all the customers in the format of plastic card called PAN card. एक प्लास्टिक कार्ड इस तरह का होता है और इसके रूप में जो है हर कस्टमर को अलॉट किया जाता है। अच्छा, ये जो पैन कार्ड है इसको देखने पे आपको पता लगेगा कि पैन नंबर में डिजिट्स कितने होते हैं, दस डिजिट होते हैं। दस डिजिट का पैन नंबर होता है भाई साहब। और ये जो दस डिजिट का पैन नंबर होता है, the first three digits are alphabets starting from A to Z. पहले जो तीन डिजिट होते हैं, आप बोलोगे फर्स्ट जो तीन डिजिट होते हैं, यहां पर मैंने ऐसे किया वन टू और थ्री, पहले जो तीन डिजिट होते हैं ये क्या होते हैं, अल्फाबेट होते हैं। और ये अल्फाबेट कौन कौन से होते हैं, तो ये बेसिकली ट्रिपल ए से लेके ट्रिपल जेड तक कुछ भी हो सकते हैं ये। तो ये कोरे अल्फाबेट होते हैं, आप ध्यान रखेंगे। अच्छा, उसके बाद फिर the fourth digit is also alphabet that determines the category of taxpayer. मतलब ये जो चौथा डिजिट होता है वो भी जो है अल्फाबेट होता है, वो टैक्स पेयर की कैटेगरी बताता है, category of tax payer. Tax payer की कैटेगरी बताता है कौन सा, पांचवा अल्फाबेट है ना। अच्छा, अब इसमें कैटेगरी कैसे पता चलती है, तो यहां देख लो, अगर ए लिखा हुआ है यहां पर तो टैक्स भरने वाला जो है कौन है, एसोसिएशन ऑफ पर्संस। अगर बी लिखा है तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, सी लिखा है तो कोई कंपनी है, एफ लिखा है तो फर्म है। जो भी यहां पर लिखा है वो कैटेगरी पता चलेगी कि कौन टैक्स भर रहा है। जी लिखा है तो गवर्नमेंट है, एच लिखा है तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, एल लिखा है तो अथॉरिटी है, लोकल अथॉरिटी है, जे लिखा है तो आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, उसके बाद फिर पी लिखा है तो इंडिविजुअल। तो अगर मैं अपना खुद का टैक्स दे रहा हूं, मेरा अपना खुद का पैन कार्ड है, तो यहां पर दोस्तों क्या लिखा होगा, तो आप ध्यान सकते हैं, जान सकते हैं कि यहां पर लिखा होगा पी। क्या लिखा होगा, पी। ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर यहां कुछ भी हो सकते हैं, है ना, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। फिर उसके बाद पांचवा डिजिट जो है व्यक्ति के नाम का, व्यक्ति का उपनाम मतलब सरनेम का पहला जो है अक्षर होता है। तो अब यहां पर मैंने मान लीजिए एक और बनाया पांचवा बॉक्स, और ये सरनेम का है। कौन सा भाई साहब, सरनेम का। अब ये जो सरनेम का ये बॉक्स है, ये कहीं ना कहीं एक व्यक्ति का जो सरनेम है, मतलब जैसे मान लीजिए किसी का नाम सरनेम है श्रीवास्तव, तो श्रीवास्तव है तो यहाँ पर पांचवा जो डिजिट हो जाएगा वो एस हो जाएगा। क्लियर है? फिर आगे बात करें तो the next four digit are number starting from triple zero one two double nine double nine, मतलब ये कि जो नेक्स्ट वाले जो डिजिट होते हैं, चार डिजिट जो होते हैं, वन टू थ्री फोर, ये जो है वो नंबर होते हैं, तो वो एक से लेके नौ सौ निन्यानवे, नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक कुछ भी हो सकते हैं। तो जीरो जीरो वन टू ये हो गया। अच्छा, फिर उसके बाद the tenth digit of the code is an alphabet check digit. ये एक अल्फाबेट होता है जो चेक डिजिट कहलाता है। अब चेक डिजिट का मतलब क्या होता है तो आपको वो भी बता देता हूं। चेक डिजिट का मतलब, हम्म, चेक डिजिट का मतलब होता है कि यहां पर जैसे मान लीजिए ये अल्फाबेट होता है, यहां पर हो गया ए, तो अब इन्होंने क्या किया है, अपनी कोड लैंग्वेज में एक फॉर्मूला तैयार किया है कि अगर यहां से लेके यहां तक की इंफॉर्मेशन पर वो फॉर्मूला अप्लाई किया जाए तो आंसर ए आएगा। हालांकि ये फॉर्मूला ओपन अभी तक नहीं है, ओपन कहीं भी प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल नहीं है कि जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है ये कैसे कैलकुलेट करता है, ये उसका अपना फॉर्मूला है और इसके जरिए जो है वो पता कर लेता है कि ये सारी इंफॉर्मेशन सेम है कि नहीं। मतलब उसके सामने अगर कोई पैन नंबर आ गया और पैन नंबर में यहां लास्ट में ए लिखा है तो इसका मतलब ये कि इन सारी इंफॉर्मेशन को कैलकुलेट करने पर आंसर आना चाहिए ए, तब पता चलेगा कि सामने वाले व्यक्ति ने जो पैन नंबर दिया है वो बिल्कुल सही है, उसमें कोई गलती नहीं है। Is that clear? तो ये चेक डिजिट होता है, आप ध्यान रखेंगे। ओके, ये आप देख सकते हैं पैन नंबर का एक जो है ये फॉर्मेट है, ये जो है बेसिकली प्रारूप है। यहां पर एग्जांपल दिया है, फुल नेम, फादर नेम, है ना। तो भैया शुरू के जो है ये जो है आखिरी का चेक डिजिट है, ये चार नंबर होते हैं, है ना। और ये पांचवा जो है वो सरनेम होता है, पांचवा क्या होता है, सरनेम होता है, है ना। और ये शुरू के तीन जो है अल्फाबेट होते हैं। फोर्थ का जो है मैंने फिर मिस कर दिया, फोर्थ का देखो यहां पर क्या होता है, तो फोर्थ का होता है कैटेगरी होती है, है ना। मतलब ये कि ये फोर्थ कि आप क्या हो, है ना, पर्सन हो, ऑर्गेनाइजेशन हो, क्या हो, तो वो व्यक्ति की कैटेगरी पता चलती है। हालांकि यहाँ पर के लिखा हुआ है और के नाम से कोई हमारे पास ऐसा कैटेगरी नहीं है, ये सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर कोई भी अक्षर लिखे हुए हैं। ओरिजिनल ये जो है वो पैन कार्ड नहीं है। तो ओरिजिनल पैन कार्ड जब होता है तो उसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन होती है मैंने आपको बता दिया कि बेसिकली सबसे पहले शुरू के तीन डिजिट जो हैं, वो क्या होते हैं? वो नॉर्मल अल्फाबेट्स होते हैं सीरीज़ के जैसे, है ना? और वो ट्रिपल ए से ट्रिपल जेड तक हो सकते हैं, है ना? फिर इसके बाद चौथा जो डिजिट होता है, वो कैटेगरी बताता है। कैटेगरी बताता है मतलब ये कि आप क्या हो, एसोसिएशन हो, कंपनी हो, फर्म हो या इंडिविजुअल हो। तो इंडिविजुअल के लिए क्या है? पी है। तो अगर आम आदमी का पैन नंबर है तो पहले तीन जो है अल्फाबेट्स के बाद चौथा जो है वो क्या होगा? पी होगा। अच्छा, फिर उसके बाद पांचवा जो डिजिट होता है वो बेसिकली हमेशा क्या होता है, वो उपनाम का जो है पहला अक्षर होता है। मतलब ये कि first alphabet of the individual surname, व्यक्ति का जो सरनेम है उसका पहला अक्षर। उसके बाद फिर पाँच के बाद वे जो है जो पहला अल्फाबेट है उसके सरनेम का, उसके बाद फिर अगले जो चार डिजिट होते हैं वो ट्रिपल जीरो वन से लेके नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक का एक अंक होता है। और फिर दसवां डिजिट जो है वो चेक डिजिट होता है, चेक अल्फाबेट होता है, जिसका मतलब यह है कि इन सारे जो नंबर्स हैं, नौ नंबर्स, उनको कैलकुलेट किया, फॉर्मूला लगाया जो वो यूज करते हैं उनका अपना सीक्रेट फॉर्मूला, उसका रिजल्ट जो है वो दसवां डिजिट होना चाहिए, है ना। तो इस तरह से चेक हो जाता है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो है भैया क्या है, बीएसआर कोड। बीएसआर कोड क्या है? तो बीएसआर कोड है basic statistical return. Basic statistical return. तो BSR code is a unique code assigned by the RBI to all registered bank in in India. मतलब ये कि भैया rbi या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भारत में जितने भी बैंक रजिस्टर्ड हैं, जितने भी बैंक काम कर रहे हैं, उन सबको वो बीएसआर कोड देता है। ध्यान रखेंगे, बेसिक स्टैटिस्टिकल रिटर्न, है ना। rbi द्वारा जो है दी गई आइडेंटिटी या दिया गया रजिस्ट्रेशन नंबर जो है बैंकों का, वो बीएसआर कोड कहलाता है। आप ध्यान रखेंगे। The code is used to track all the online payments made towards the tax by various banks. मतलब ये कि बैंकों में टैक्स को लेके जो भी लेन देन हुए हैं उन सबको ट्रैक करने में मदद करता है कौन सा, बीएसआर कोड, है ना। मतलब इससे जो है ये पता किया जा सकता है कि बैंकों बैंकों में टैक्स भरने को लेके कितने ट्रांजैक्शन हुए हैं, क्लियर है। और इसका अलर्ट जो है वो बैंक भेज सकता है किसको, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, कि भैया हमारे ग्राहकों ने इतने सारे टैक्स से रिलेटेड ट्रांजैक्शन किए हैं, है ना। और वो किसमें, किससे ट्रेस हो जाते हैं, वो बीएसआर कोड से ट्रेस हो जाते हैं। उससे पता चल जाता है कि भैया इन्होंने इतना सारा जो है टैक्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, सॉरी ट्रांजैक्शन किया है इन इन कस्टमर्स ने, तो उन कस्टमर्स के टैक्स को ट्रेस किया जा सकता है, आसान हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे बेसिकली इसमें क्या है कि ऑनलाइन पेमेंट्स को ट्रैक करने के लिए और प्लस वो पेमेंट्स जो टैक्स के लिए की गई हैं उनको ट्रैक करने के लिए बीएसआर कोड बोले तो बेसिक स्टैटिस्टिकल रिटर्न का उपयोग किया था, जाता है। rbi इसका यूज कर सकता है। rbi ने ये जो है बेसिक स्टैटिस्टिकल कोड जो है या रिटर्न कोड जो है वो बैंकों को जारी किया होता है।
BSR is further used to upload the detail of the challan after recording all the taxes paid by the banks. मतलब ये कि जो बीएसआर है is further used to upload the details of the challan after recording all the tax paid by the banks. मतलब ये कि इसमें चालान जो है बेसिकली क्या किया जाता है, उसकी इंफॉर्मेशन भी अपलोड की जाती है। जब टैक्स पेड बैंक ने जितने भी टैक्स पे किया है उसकी इंफॉर्मेशन जब अपलोड होती है तो उसके साथ साथ चालान की जो इंफॉर्मेशन अपलोड होती है वो भी किस पे होती है, बीएसआर कोड पे होती है। टैक्स भरने के लिए चालान जमा होता है, आम जनता करती है, तो वो चालान की भी सारी इंफॉर्मेशन किस पे जमा होती है, तो वो बीएसआर कोड पर जमा होती है। क्लियर है, ये आप ध्यान रखेंगे। बेसिक स्टैटिस्टिकल रिटर्न है ना, हर बैंक को ये अलॉट होता है, rbi देता है। इससे ऑनलाइन पेमेंट को ट्रैक करने में rbi को हेल्प मिलती है और ये भी पता लग जाता है कि टैक्स के पर्पज से या टैक्स भरने के उद्देश्य से कितने ट्रांजैक्शन बैंक में हुए। बीएसआर कोड जो है उसका फॉर्मेट क्या होता है, तो इसमें फॉर्मेट जो है आप देख लें ध्यान से, तो ये बेसिकली है ना, first three numbers in the code correspond to the bank. पहले जो तीन डिजिट्स होते हैं वो बैंक का कोड होते हैं, है ना, बैंक कौन सा है, है ना, correspond to the bank, and the last four digits correspond to the branch. Last जो फोर डिजिट होते हैं वो ब्रांच होती है। पहले तीन डिजिट बैंक और लास्ट फोर डिजिट जो है वो ब्रांच होती है, ये आप याद रखेंगे। लास्ट फोर डिजिट ब्रांच, पहले तीन डिजिट बैंक। ओके, अब बात करते हैं टैन, बोले तो tax deduction and collection account number. Tax deduction and collection account number. TAN alpha numeric code, यहां पर जो है बेसिकली ये 10 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है जिसका नाम है टैन। टैन का फुल फॉर्म क्या है? Tax deduction and collection account number. It will be issued to person who are requested to deduct tax TDS और कलेक्ट टैक्स टीसीएस। मतलब ये कि टैक्स काटने या टैक्स कलेक्ट करने के लिए जिसने प्रार्थना की है, जिसने रिक्वेस्ट किया है, है ना, जिसका जो है टीडीएस वगैरह कटना आवश्यक है, उन व्यक्तियों को ये 10 नंबर जारी किया जाता है। उसी 10 नंबर के नाम से टीडीएस डिडक्ट होता है। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन्स को दूर कीजिए, आपको बता दूं सबसे पहले कि जो भी टैक्स एक व्यक्ति या एक संस्था चुकाती है साल भर में, वो एक साथ नहीं चुका सकती, इसलिए वो अपने हर लेन देन पर, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पर थोड़ा थोड़ा टीडीएस कटवाते हैं। जैसे अगर किसी व्यक्ति की सैलरी आती है मंथली, तो उसकी मंथली सैलरी का कुछ परसेंट जो है टीडीएस के रूप में हर महीने कट जाता है। इससे क्या होता है, हर महीने थोड़ा थोड़ा टैक्स डिडक्ट हो जाता है, तो साल भर में इकट्ठा नहीं भरना पड़ता है। पर टीडीएस उसी व्यक्ति या कंपनी या फर्म का डिडक्ट होता है जिसके पास क्या होता है, 10 नंबर।
है ना। ये 10 नंबर जो है जारी किया जाता है, ध्यान रखिए, tax deduction and collection account number, ये 10 डिजिट का कोड होता है। विदाउट 10 नंबर टीडीएस और TCS returns will not be accepted. मतलब ये कि अगर किसी के पास ये जो है 10 नंबर नहीं है, बोले तो tax deduction and collection account number नहीं है, तो उसका टीडीएस जो है वो नहीं माना जाएगा, वो जो है एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। ये 10 नंबर होना जरूरी है। चालान फॉर टीडीएस एंड टीसीएस, है ना, मतलब ये कि टैक्स डिडक्शन एंड कलेक्शन जो है सिस्टम जो है आपका tax collected at source payments will not be accepted by bank, चालान भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा अगर जो है वो क्या नहीं है, 10 नंबर नहीं है। 10 is applied through form number 498, मतलब 10 नंबर जो है वो कौन से फॉर्म से आप बनवा सकते हो, कौन से फॉर्म नंबर से अप्लाई हो जाता है, तो आप बताएँगे फॉर्म 498 आपको भरना पड़ता है, जिससे कि 10 नंबर बोले तो tax deduction and collection account number जो है वो इशू हो जाता है। और अगर हम फॉर्मेट की बात करें तो 10 कार्ड का जो फॉर्मेट है इसमें बेसिकली आपको बता दें, यहां पर ये बोल रहे हैं first 4 character should be alphabets, मतलब पहले जो 4 कैरेक्टर हैं वो A B C D alphabet होते हैं, जिनमें से फर्स्ट 3 जो हैं, पहले जो 3 हैं वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो पहले जो 3 हैं वो सिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, सिटी या स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो फोर्थ कैरेक्टर होता है, है ना, ये 1 2 3 तो ये हो गए, जो फोर्थ कैरेक्टर जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, तो फोर्थ जो है वो बेसिकली आप देखें यहां पर फोर्थ कैरेक्टर डिडक्टर का नाम जो है कौन है जो डिडक्ट कर रहा है, कंपनी डिडक्ट कर, जो भी कंपनी डिडक्ट कर रही है टीडीएस, उसके नाम का पहला जो है अल्फाबेट वहां पर होता है, डिडक्टर होता है। तो आप ध्यान रखेंगे। हालांकि मैं आपको फॉर्मेट ऐसे प्रॉपर बना के बता देता हूं, मतलब ये बना हुआ है मेरे पास। देखिए सबसे पहले क्या बात हुई है कि शुरू के जो 4 डिजिट होंगे वो अल्फाबेट होंगे, तो अल्फाबेट है, पहले जो 3 है ये सिटी है, तो अब जैसे यहां पर बीएलआर लिखा है तो ये हो गया बेंगलोर। अच्छा, उसके बाद चौथा जो अल्फाबेट है वो basically first alphabet of organisation name, जैसे मान लीजिए रिलायंस है तो आर होगा, वॉल्क्सवैगन है तो डब्ल्यू होगा, है ना। तो ऐसे करके यहां पर जो है, या वर्लपूल है तो डब्ल्यू होगा, तो ऐसे करके यहां पर हो गया। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट 5 आर न्यूमेरल्स, मतलब ये कि नॉर्मल नंबर्स होते हैं, ये 5 है ना, सीरीज वाले नंबर, है ना। उसके बाद फिर जो आखिरी जो अल्फाबेट है, है ना, last character is again an alphabetic letter, ये आखिरी वाला जो है अगेन एक अल्फाबेटिक लेटर होता है, और ये भी एक चेक डिजिट होता है, मतलब ये कि इन सब को कैलकुलेट करेंगे एक फॉर्मूला के तहत तो भैया ये आंसर आना चाहिए, तो ये एक चेक कोड होता है, चेक डिजिट होता है, ये आप याद रखेंगे। तो सिंपल सी बात है, यहां पर अगर बात करें तो ये दस डिजिट का कोड हो गया, टेन डिजिट कोड है, टेन नंबर, और टेन नंबर में पहले तीन डिजिट क्या रिप्रेजेंट करते हैं, सिटी और स्टेट। फिर इसके बाद चौथा डिजिट जो अल्फाबेट है क्या रिप्रेजेंट करता है, name of the deductor organisation who is deducting TDS. और उसके बाद फिर पांच ये डिजिट होते हैं, आखिरी जो है वो क्या होता है, चेक डिजिट होता है, आप याद रखेंगे। इससे क्या होता है, ये चेक डिजिट जो है ये सारे नंबर्स को कैलकुलेट किया जाए, है ना, सॉल्व किया जाए, एक फॉर्मूला जो उनका होता है जो कि ओपन नहीं होता, उस फॉर्मूला के तहत अगर इनको फीड किया जाए तो रिजल्ट ये आना चाहिए। इससे इस अकेले अक्षर से पता लग जाएगा कि ये पूरा ये कोड जो है वो सही है कि नहीं। ओके, यूएएन, यूएएन बोले तो क्या होता है, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर। क्या होता है भैया यूनिवर्सल अकाउंट नंबर? तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो बता दूं कि यूनिवर्सल अकाउंट नंबर जो है वो बड़ा भाई है पीएफ नंबर का। जो प्रोविडेंट फंड अकाउंट होता है, जब हम कहीं जॉब करते हैं तो हमारी सैलरी से एक फिक्स्ड अमाउंट जो है हर महीने डिडक्ट होता है, जिसे पीएफ बोलते हैं, और ये पीएफ अकाउंट में जमा होता है। जितना हमारी सैलरी से डिडक्ट होता है, मान लीजिए कि बेसिक सैलरी का दस परसेंट, तो मान लीजिए हजार रुपए डिडक्ट हो रहा है, तो जितना ये हजार रुपए डिडक्ट होता है उतना ही जो है हमारी ऑर्गेनाइजेशन भी इस अकाउंट में जमा कराती है। जैसे अगर मेरी सैलरी से मान लीजिए हजार रुपए डिडक्ट हुआ तो हजार रुपए मेरी कंपनी भी उसमें जमा कराएगी, और ये रिटायरमेंट तक जो है मेरे, जब तक मैं उस फर्म में काम कर रहा हूं तब तक मेरी ऑर्गेनाइजेशन भी जमा करती रहेगी, मेरी सैलरी से भी कटता रहेगा, दोनों का अमाउंट डबल होकर इस अकाउंट में जमा होता है, उसे पीएफ अकाउंट बोलते हैं। तो वो उस अकाउंट का नंबर पीएफ नंबर कहलाता है। लेकिन होता यह है कि जब आप जॉब चेंज करते हो, जब आप जॉब चेंज करते हैं तो फिर नई जॉब में जाते हैं तो वहां पर नया पीएफ अकाउंट नंबर खुलता है। पुराना भी बना रहता है पर उसमें पैसा वैसा और जमा नहीं होगा, जितना उतना रह गया। अब नया पीएफ अकाउंट जमा हो गया, खुल गया, अब वहां पर डिडक्ट होने लगा। अब व्यक्ति को पुराने पीएफ नंबर से पैसा निकालने में दिक्कत आती थी, क्योंकि कुछ तरह का जो है डॉक्यूमेंटेशन पुरानी कंपनी के साथ करना है, जाना, बात करना, फिर से उन लोगों के बीच जाना, रिक्वेस्ट करना, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि एक नौकरी पेशा आदमी जो है सरकारी दफ्तर के इतने चक्कर नहीं लगा सकता। तो ये सब खत्म करते हुए भाई यहाँ पर डिसाइड किया गया कि अब हर जॉब ज्वाइन करने पर अलग अलग पीएफ नंबर जो बनाने पड़ते हैं उस सब की झंझट को छोड़ते हुए अब एक ही नंबर होगा, वो आपका यूएएन होगा, universal account number. Universal account number मतलब ये बेसिकली जितने भी आपके पीएफ अकाउंट नंबर होंगे उनका ऊपर एक अम्ब्रेला नंबर होगा या अम्ब्रेला की तरह काम करेगा कि एक यूएएन के अंडर में आपके कई सारे जो है पीएफ खाते रजिस्टर्ड हो सकते हैं। आपको सर्च किया जाएगा, आपके पीएफ अकाउंट को सर्च किया जाएगा, वो यूएएन से सर्च किया जाएगा कि इसमें कितने रजिस्टर्ड हैं। जैसे आजकल आप यूपीआई ऐप पर मोबाइल नंबर डाल देते हो तो उससे आ जाता है कि भैया इस मोबाइल नंबर से कितने बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड है और कौन से बैंक अकाउंट खुले हुए, पूरी लिस्ट आ जाती है। तो ऐसे यहां पर है कि भैया यूएएन नंबर जैसे ही डाला जाएगा तो पता चल जाएगा कि इस यूएएन नंबर पर कितने पीएफ अकाउंट जो है रजिस्टर्ड है, और उससे आप ऑनलाइन लेन देन भी कर सकते हो, पीएफ फंड ट्रांसफर भी कर सकते हो। Universal account number will be generated by employee provident fund organisation. ये किसके द्वारा जनरेट किया जाएगा? तो आप ध्यान रखेंगे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जनरेट किया जाता है। कौन सा नंबर?
तो भैया वो है आपका यूएएन नंबर कि कौन जनरेट करता है इसे, तो आप ध्यान रखेंगे ईपीएफओ जनरेट करता है, employee provident fund organisation. The number allows portability of PF account to claim और विड्रॉल ऑफ ईपीएफ बैलेंस। मतलब ये जो है बेसिकली, अ, क्या करता है, ये अलाउ करता है कि भाई वो पीएफ बैलेंस को विड्रॉ कर सकता है। द नंबर अलाउज पोर्टेबिलिटी, मतलब ये कि, अ, बेसिकली एक पीएफ से दूसरे पीएफ पर आप पोर्ट कर सकते हो, उसका यूज कर सकते हो, इसका पैसा ट्रांसफर कर सकते हो यहां से वहां। ये यूएन नंबर आपको अलाउ करवाता है। UAN will act as an umbrella for multiple members IDs allotted to an individual by different establishments, है ना। अब यहां पर आपको बताया जाएगा कि भाई अलग-अलग प्रतिष्ठानों के द्वारा जो अलग-अलग बेसिकली पीएफ नंबर और आईडीज जारी किए जाते हैं वो सब के सब एक ही अम्ब्रेला जो नंबर है, स्कीम है, वो है आपका यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, उसके अंतर्गत काम करेंगे। क्लियर है, ये आप ध्यान रखेंगे। अब अगला जो हमारा कोड है वो बेसिकली क्या है, P R A N. P R A N बोले तो क्या हो गया, प्राण, है ना। तो ये क्या है भैया, तो परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर है। ये परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर क्या होता है, तो permanent retirement account number 12 digit code है, 12 डिजिट का कोड है। PRAN is a unique 12 digit number issued to the state and central employees to receive their pension throughout their life. मतलब जीवन भर पेंशन प्राप्त करने के लिए केंद्र और राज्य के कर्मचारियों को जो कोड और एक यूनिक कोड दिया जाता है उसे बोलते हैं प्राण नंबर, बोले तो परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर। अच्छा, ये जो है किसके तहत आता है परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर जो है, तो ये बेसिकली एनपीएस के तहत है, नेशनल पेंशन सिस्टम। आजीवन पेंशन प्राप्त होती है नेशनल पेंशन सिस्टम के तहत। और ये नेशनल पेंशन सिस्टम जो है वो कौन देखता है, तो ये भैया पीएफआरडीए देखता है, मैं ना बोले तो provident fund regulatory development authority, उसके द्वारा देखा जाता है, है ना। और ये भारत सरकार के और पार्लियामेंट के एक्ट के अंतर्गत भी आता है। The number remains active for the life time of a subscriber, मतलब ये कि यहां पर ये जो पीआरएएन है, जब तक व्यक्ति जीवित रहेगा, जब तक वो जो है पेंशन लेता रहेगा, तब तक उसके नाम पर ये पीआरएएन अलॉट रहता है, बोले तो परमानेंट रिटायरमेंट अकाउंट नंबर। ये जो है वो 12 डिजिट नंबर है, आपको याद रखना है, है ना। इस तरह से जो है ये आपका पेंशन कार्ड होता है और पेंशन कार्ड में यहां पर जो है ये पीआरएएन नंबर होता है, यहाँ डेट ऑफ बर्थ होती है, जन्म की तारीख होती है, है ना। यहाँ, यहाँ जन्म की तारीख होती है, यहाँ नाम लिखा होता है, यहाँ पे ये आपका P R A N permanent retirement account number होता है, है ना। तो ये बेसिकली ये अटल पेंशन योजना सर्विस प्रोवाइडर जो है उसका नाम होता है। उसके बाद फिर नेम ऑफ स्पाउस ये लिखा रहता है, नेम ऑफ नॉमिनी वारिस, पेंशन स्टार्ट डेट, पेंशन कब से शुरू हुई, पेंशन का अमाउंट कितना, टोटल कितनी पेंशन है, तो ये सब जो है इस कार्ड पर मेंशन होता है, इस कार्ड में इंफॉर्मेशन होती है, आप ध्यान रखेंगे। और मेन जो है क्या है इसका P R A N permanent retirement account number, 12 digit का कोड है। अब अगला जो मैं आपको बता रहा हूं I S I N, बोले तो इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर। अब ये इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर क्या है भैया, तो देखो दुनिया भर में जो शेयर्स, बॉन्ड्स, डिबेंचर्स ये सब खरीदे जाते हैं, निवेश के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, उन सब की पहचान करने के लिए जो है ये बेसिकली नंबर जारी होता है I S I N, है ना। मतलब एक कोई बॉन्ड है उससे पता चल जाएगा कि किस कंपनी का बॉन्ड है, क्या इन्वेस्टमेंट है, किसके नाम पे अलॉटेड है, है ना। मतलब जैसे एक बैंक नोट पर 2000 के नोट पर या 500 के नोट पर नंबर लिखा होता है ना, और उस नंबर से पता चल जाता है कौन सा नोट है। तो ऐसे ही जो है एक यूनिक नंबर होता है I S I N number, जो कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज या फिर आप ये कह लें कि इंटरनेशनल सिक्योरिटीज पर मेंशन होता है। अंतरराष्ट्रीय जो है जो प्रतिभूतियां होती है जिनमें पैसा निवेश करते हैं उनमें रहता है। It is an international numbering system developed by International Organisation for Standardization. ये कौन डेवलप करता है, ध्यान रखें, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन, है ना। ये आईएसओ है और आईएसओ जारी करता है क्या, आईएसआईएन। बहुत अच्छा क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है कि इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर, है ना, ये आईएसआईएन नंबर कौन जारी करता है, तो आप बताएँगे पहले तो इसका full form international securities identification number और ISIN number issued by International Organisation of Standardization, है ना। To number specific securities such as stocks, है ना, equity, preferential shares, bonds, options, futures और अदर, ये सारे जितने भी सेटलमेंट्स है, सारी जो भी सिक्योरिटीज है, उन सबको जो नंबर दिया जाता है यूनिक 12 डिजिट का अल्फा न्यूमेरिक जो नंबर है वो आईएसआईएन कहलाता है। आप ध्यान रखेंगे। इंटरनेशनल सिक्योरिटीज, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जिन प्रतिभूतियों का लेन देन होता है, है ना, शेयर्स, बॉन्ड, डिबेंचर्स, उन सबको नंबर दिया जाता है। आईएसएन, आईएसआईएन नंबर का जो फॉर्मेट है उसमें फर्स्ट टू डिजिट जो होते हैं वो बेसिकली कंट्री कोड होते हैं, ध्यान रखेंगे। शुरू के जो दो होते हैं वो कंट्री कोड होते हैं, है ना। उसके बाद फिर next 9 digit unique identification number of that security, मतलब ये कि यहां पर पहले दो जो हैं वो क्या कहलाते हैं, पहले दो जो है वो कंट्री कोड है, देश है, फिर उसके बाद 9 डिजिट है, है ना, और उसके बाद लास्ट डिजिट जो होता है वो चेक डिजिट होता है, ये एक और होता है वो चेक डिजिट होता है। यहां पर मुझे ये वाली स्पेलिंग नहीं लिखनी चाहिए, मुझे लिखनी चाहिए C H E C K check मतलब ये कि इस डिजिट को कैलकुलेट करने पे ये पूरा ये इस ये डिजिट आंसर के रूप में आएगा जब ये पूरा फॉर्मेट कैलकुलेट किया जाएगा। तो ध्यान रखेंगे अंतिम जो अंक है वो चेक डिजिट है है ना। एग्जाम्पल यहां पर लिखा हुआ है, पहले दो डिजिट जो है वो कंट्री कोड बताते हैं, तो ये है I N, तो ये हो गया इंडिया, है ना। फिर इसके बाद बात करें तो अगले जो नाइन डिजिट होते हैं, नेक्स्ट नाइन डिजिट, तो नेक्स्ट नाइन डिजिट जो है वो कौन कौन से भैया, तो पहला पहले दो तो ये हो गए, अब ये जो है एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ये जो नौ डिजिट हो गए, ये अगले नौ डिजिट जो है वो सुरक्षा के लिए एक बेसिकली यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर है सिक्योरिटी का। मान लीजिए कोई शेयर है या कोई बॉन्ड है या कोई इंटरनेशनल सिक्योरिटी, उसका खुद का ये यूनिक नंबर है। और फिर उसके बाद लास्ट जो डिजिट होता है ये चेक डिजिट होता है, ये आप ध्यान रखेंगे, इससे चेक होता है। ये आंसर आना, इन सबको कैलकुलेट करने पर ये आंसर आना चाहिए। हाँ कि फॉर्मूला मैंने बताया कि ये जो फॉर्मूला है कॉन्फिडेंशियल होता है कि इस सबको चेक किया कैसे जाता है, है ना। पर ये अथॉरिटीज अपने सहूलियत के लिए ये इस फॉर्मूला के जरिए कैलकुलेट कर सकती हैं कि ये सही है कि नहीं है। तो ध्यान रहेगा आईएसआईएन नंबर बोले तो इंटरनेशनल सिक्योरिटीज आइडेंटिफिकेशन नंबर। अब मान लो कि मेरी कोई इंफॉर्मेशन गुम गई, मैंने जो है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी में कोई बॉन्ड्स खरीदे, अब उसकी इंफॉर्मेशन मुझे नहीं है, पर दूर कहीं डायरी में मुझे लिखा मिल गया कि भैया ये बारह डिजिट का एक नंबर, तो मैं क्या करूंगा ऑनलाइन इस बारह डिजिट के नंबर से पता लगा सकता हूं कि ये जो सिक्योरिटी है ये मेरे नाम पर इशू है, है ना, बॉन्ड, और ये कितने का है, कब जो है ये मैच्योर होगा, कितना पैसा मुझे मिलेगा, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है मुझे सिर्फ इस नंबर से मिल जाएगी। तो ये जो है क्या है, ये पता है किसका, या आइडेंटिटी है, ये पहचान है किसकी, सिक्योरिटी। सिक्योरिटीज मतलब वो इंस्ट्रूमेंट जिनमें हम पैसा निवेश कर सकते हैं। तो जो इंटरनेशनल सिक्योरिटी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो पैसा निवेश करते हो आप, shares, bond, debenture, equity shares, call option, इन सब की जो आइडेंटिटी नंबर होता है उसे बोलते हैं ISIN number, international securities identification number. और ये एक कितने डिजिट का कोड होता है, तो बारह डिजिट का कोड होता है, आप याद ध्यान रखेंगे। शुरू के दो डिजिट बताते हैं कंट्री, उसके बाद के नौ डिजिट जो है वो यूनिक कोड होते हैं, और उसके बाद फिर जो ग्यारहवा सॉरी ग्यारह बारहवा जो डिजिट होता है वो चेक कोड होता है, ये आपको याद रहेगा। ओके, ये ऐसे लिखा हुआ है, है ना। कितने हो गए भैया इधर पे देखो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और ये बारह। तो अब यहां पर देखो भैया सिंपल ये जो है मैंने बताया थे नौ, ये नौ जो है वो क्या होते हैं, ये सिक्योरिटी का यूनिक कोड है। तो अब यहां पर टाइप ऑफ सिक्योरिटी और प्लस सिक्योरिटी का यूनिक कोड, ये मिला के ये टोटल कितने हो गए, ये नौ हो गए। ये दो जो है वो कंट्री के हो गए, है ना। फिर इसके बाद एक जो है वो आपका क्या हो गया, चेक डिजिट हो गया। तो दो प्लस नौ प्लस एक, ये ये जो है वो आपका क्या हो गया भैया, I S I N number, कितने, 12 डिजिट का। इससे आपको पता चल जाएगा कौन सी सिक्योरिटी, ये उसका एड्रेस, उसका पता है सिक्योरिटी का। LEI, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर, ये क्या होता है भैया, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर? तो लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर एक 20 डिजिट अल्फा न्यूमेरिक कोड है। क्या ये 20 डिजिट अल्फा न्यूमेरिक कोड है, 20 अंकों का है। Legal entity identifier is the 20 digit alphanumeric code developed by the International Organization of Standardization. LEI number ISO के द्वारा ही जो है डेवलप किया जाता है। It is a key measure to improve the quality and accuracy of financial data system for better risk management. मतलब ये कि ये जो है ये की मेजर है काय के लिए, फाइनेंशियल डेटा की, कोई भी फाइनेंशियल डेटा है उसकी क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए और इसकी एक्यूरेसी को जो है इंप्रूव करने के लिए और रिस्क को जो है वो कम करने के लिए। कानूनी इकाई पहचानकर्ता एक 20 अंकीय जो है न्यूमेरिक कोड है जिसको अंतर्राष्ट्रीय संगठन आईएसओ ने बनाया, इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन है ना, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन ने बनाया है। बेहतर जोखिम प्रबंधन के लिए इसका उपयोग होता है, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर है ना। अब ये लीगल एंटिटी क्या है, तो भैया legal entities are the organisations like companies और government entities that participate in financial transactions. मतलब ये कि ये वो जो है लीगल एंटिटीज जो है जिनको बेसिकली आपको मान लीजिए कि आप मिस्टर एक्स हैं और आपको कोई पैसा ट्रांजैक्शन करना है और आपको पता चला कि भैया बीबीसी कॉर्पोरेशन करके कोई है जिसको आप पैसा भेज रहे हो, तो अब जब आप पैसा भेज रहे हो तो अब बीबीसी को आपने पैसा भेज दिया, बाद में पता चला अरे बीबीसी को तो पैसा गया ही नहीं, किसी और को चला गया, सीसीसी को पैसा चला गया या बीबीबीएस को पैसा चला गया। तो ये कैसे आप पता लगाओगे कि BBC is the correct destination जहां पैसा भेज रहे हो, ये फ्रॉड नहीं है, एक्चुअल है कि नहीं है। तो उसके लिए क्या होगा, बीबीसी जो ऑर्गेनाइजेशन है, कंपनी है, इनको एक नंबर इशू होगा, वो होगा LEI, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। मतलब ये कि मिस्टर एक्स, मतलब कि मैं जो पैसा भेज रहा हूं है ना, और ये जो पैसा है वो सही जगह जा रहा है कि नहीं जा रहा है, वो फ्रॉड तो नहीं है कहीं, तो मुझे उसका कौन सा नंबर चेक करना होगा, LEI, लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर। जैसे ये नंबर मैं जो है वो सर्वर पर जो है वो पेस्ट करूंगा तो मुझे पता चलेगा कि भैया यहाँ ये तो सही कंपनी है, पैसा भेजने के लिए उपयुक्त है, विश्वास पात्र है और ये पैसे का लेन देन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर करती है, ये फ्रॉड नहीं है। क्लियर है? तो जैसे कि भाई कोई व्यक्ति है भारत में है और अनऑथोराइज रूप से घूम रहा है, बाद में पता चला कि ये विदेशी ऐसा वैसा, इसको पकड़ो, खिलाफ कार्रवाई करो, और फिर देखा कि उसके पास आधार कार्ड है, नंबर जैसे ही पंच किया तो वो जो सारी इंफॉर्मेशन बता रहा है वो सब आधार कार्ड में मिल जाएगी कि भैया मैं गोवा का रहने वाला हूँ, मेरा गांव ये है, ऐसा वैसा, सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। तो ऐसी LEI से पता चल जाएगा कि एक कोई अंतर्राष्ट्रीय कंपनी जो पैसे का लेन देन करती रहती है, बिजनेस करती है, ऑथेंटिक है और उससे पैसा दिया जा सकता है।
क्लियर है? तो वो कहलाता है LEI number, legal entity identifier, मतलब संस्था जो है वो लीगल है और उसके साथ साथ लेन देन कर सकते हैं। आधार, अगला जो हमारा कोड है वो क्या है? आधार। तो जी हाँ दोस्तों, भाई और बहनों, आधार जो कि हमारे जीवन का आधार बन चुका है। आधार कितने डिजिट का कोड होता है? तो 12 डिजिट का कोड होता है भाई साहब, 12 डिजिट का कोड होता है और ये यूनिक कोड होता है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन होता है, ये नंबर होता है हमारा और किसी के पास नहीं होता, ये आप ध्यान रखेंगे। It is issued by the government of India to each citizen of the country, मतलब देश के हर नागरिक को जो है भारत सरकार ये आधार नंबर देती है, जो 12 डिजिट का नंबर होता है, आप ध्यान रखेंगे। Okay, the unique identification authority of India मतलब यूआईआईडीआई या UIDAI under the planning commission, under the planning commission of India is responsible for managing Aadhaar numbers and Aadhaar identification cards. आप यहां पर यह बोल सकते हैं कि under the planning commission of India है ना, is responsible for managing Aadhaar numbers and Aadhaar identification cards. जो यूआईडीएआई है ये आधार कार्ड और आधार नंबर्स को मैनेज करने के लिए जिम्मेदार संस्था है। आपसे पूछा जाएगा कि आधार नंबर और आधार कार्ड्स को कौन मैनेज करता है, तो आप बता देंगे कि भैया उनकी मैनेजिंग अथॉरिटी जो है वो है आपकी UIDAI, unique identification authority of India. तो दोस्तों ये जो है बेसिकली इंफॉर्मेशन आपको मिली है, ये इंफॉर्मेशन Magnet Brains Competition के यूट्यूब चैनल पर मिली है। हम जो लास्ट पढ़ रहे थे ये आधार पढ़ रहे थे, और आपको बता दूं आधार 2009 में जो है वो जारी किए गए थे और 2009 में ये जारी किए गए और अभी 131 करोड़ लोगों के आधार कार्ड बन चुके हैं, है ना। और इसे unique identification authority of India जो है मैनेज करता है, चलाता है। और ये चाहे हमें बैंक अकाउंट खोलना हो या स्कूल में बच्चे को एडमिशन दिलाना हो, है ना, या कहीं भी कोई आप काम करते हो तो ऑथेंटिकेशन के लिए आजकल आधार जो है वो बेस्ट जो है तरीका बन गया है। इससे अपने जनता या अपने नागरिकों की पहचान करना जो है सरकार के लिए बड़ा आसान हो जाता है। आपने देखा होगा कि अभी कोविड के दिनों में बहुत बड़े लेवल पर जो है वैक्सीनेशंस हुए और आधार नंबर ने उन वैक्सीनेशंस के मैनेजमेंट में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। कितने आसानी से लोग जो हैं वो वैक्सीनेशन करवाते रहे और कोई भी मिसमैनेजमेंट नहीं हुआ। All credit goes to Aadhaar, है ना। तो आधार बहुत काम आता है, आप ध्यान रखेंगे। तो मैं बता रहा था कि ये सारी इंफॉर्मेशन जो है Magnet Brains Competition के यूट्यूब चैनल पर आप देख रहे हैं। Magnet Brains Competition एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो प्रोवाइड कराता है आपको क्वालिटी एजुकेशन, At the same time free education. तो आप अगर फ्री में क्वालिटी एजुकेशन चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल मतलब कि Magnet Brains Competition को आज ही सब्सक्राइब कर लेना चाहिए और बहुतों से करवाना भी चाहिए। तो भैया अगर आप किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ तक और एंट्रेंस एग्जाम से लेकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं तो आपको ये चैनल जो है बेस्ट डेस्टिनेशन है आपके लिए। आप हमसे संपर्क में बने रह सकते हैं। उसके लिए यूट्यूब भी है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, टेलीग्राम है। आप इन सब के जरिए जो है हम पर जो है वो नज़र रख सकते हैं। एट द सेम टाइम हमारी एक्टिविटीज से भी जुड़े रह सकते हैं, आप अपडेट्स भी हमसे ले सकते हैं। आप जितना हो सके लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मिलते रहिए नेक्स्ट वीडियो में या आने वाले वीडियोस में। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद।